हलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग और आज का जो शेशन है बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बहुत से बच्चों की डिमांड थी कि सर प्रेपोजिशन से रिलेटेड उच एरर्स कराईए तो जैसा कि आप जानते हैं जैसा कि आपने अल्लेडी देख रखा है कि सब्सक्राइब कराईए तो पहला पार्ट आप देख चुग है बहुत इंपॉर्टेंट वह एरर्स थी ठीक है आज इस पार्ट में मैं कुछ एरर्स लेके आया हूं बेटे एक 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 एरर में ऐसा कॉंसेप्ट है जो हंड्रेड परसंच आपके एक्जाम में आएगा ही आ हर बार एक दो बच्चों की कंप्रेर आती सब नोटिफिकेशन नहीं आता है तो बैटे बैल आइटम को प्रिस करिए जैसे ही वीडियो अप्लोड होगा आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगी तो आए बीना टाइम रेश के विए देखते है पहली एरर आई केम एक्रॉ सएयोग से मिलना या चानक मिलना जिसके बारे में आपने आशा निकिती सोचा नहीं था वो विखती आपको अचानक मिल जाहे उसे कहते हैं और आचानक मिलना यह फ्रेजल वर्प की तरह भी होता है अचानक मिलना सायोग से मिलना जाएक तरह कोई इसके साथ कोई प्रयपारिशन पहली वास कोई प्रेपोशन नहीं तो दुसरी वास उतनी वाद याद रखने हैं मतलब होता है meet by chance अचानक मिलना त्रिक याद रखिए कम का मतलब क्या होता है आना सब्सक्राइब आप रूड पड़ जा रहे हो आपको रूड के दूसरी तरफ कोई आपका बंदा दिख जा इसको आप जानते हो आप अचानक उसे कॉल करोगे तो याद रखिए ट्रेक याद रखिए आप आरहो कम अचानक दिख गया आपने उसे बुलाया है अचानक मिला थ इसके साथ कोई प्रेपोशन का यूज नहीं होता है इतनी चीज आपको याद रखिए तो हो जाएगा I came across my old friends in the train I came across my teacher yesterday yesterday I came across Amitabh Bachan यानि मैं Amitabh Bachan से अचानक मिला था तो इसको आपने habitual use मिलाईए अपनी आदत मिलाईए इस तरह से इसका यूज करना सुरू करिए कि आ पहली बार के बच्छे बुक में पढ़ते हैं को लगता पता नहीं क्या rule इसको रटना पड़ेगा नहीं इसको पनी आदत में शुमार कर लीजिए मिला लीजिए इसको यूज करिए ऐसी ओर इंगल घटना हुई हो या ना हुई आप इसको बोलने में यूज करिए आप बो सब्सक्राइब अगला देखे शीज पाइनिंग टुदा रिटन ओफ हर लॉश्ट सन यह सारे रूल्स यह सारे रूल्स में अल्रेडी पीछे इसके कॉंसे बता चुगा हूं तो जो बंदे पहले यह वीडियो देख रहे हैं उसके उनसे में रिक्वेस्ट करूंगा उसके एक वर्न होता है और एक वर्ड होता है और एक वर्ड होता है डिजायर त्यका है कि चीज को पाने की अभिलाशा होना किया होना झाहनी लालजा होना तुझ यह पाइन समझी ये पाइन, जो वर्ड है, गाउ में पाइन का एक मतलब होता है, चीड़िया देउधार का पिर्ड, लेकिन पाइन का एक मतलब होता चाहत होना, डिदायर होना, इच्छा होना, पाइन के साथ क्या रखता है, प्रैपूर्शन फॉर है, अग्ला देखें, लॉंग के साथ प्रेपूशन क्या रहा है फोर क्रेव बहुत इंपॉर्टेंट रखना पाने की इच्छा रखना तडपना किसी जूश के लिए अगर मैं मुण के साथ भी क्या आता है तो देखिए एक वर्ड से इतनी आपकी वुकैबलरी क्लियर होगी सब के साथ आपको पता चल गया कि कौन सा प्रेपोशन आता है इस सभी के साथ एक ही प्रेपोशन आता है फॉर याद रखिएगा बिटा डिजायर लेकिन एक इंपोर्टेंट बात न डिजायर का एड्यक्टिव होता है डिजायर और डिजायर के साथ प्रेपोशन आफ आता है कभी कभी डिजायर के लिए डिजायर देदेगा तो डिजायर के साथ प्रेपोशन क्या आता है आगे की एरफ में इस चीज़ में बताऊंगा अभी आपको इतना याद रखना है पाइन हुआ, लॉंग हुआ, क्रेव हुआ, यर्ण हुआ, यर्ण को याद रखो, इस दुनिया में हर बंदा अर्ण करने की यर्ण रखता है, डिदायर रखता है, तो इस सभी का मतल्स होता है, चाहत इच्छा या बिलाता, तो पार्ट भी मेरर था, तू नहीं हो गया, क्या हो जाएगा बिटे, यहां फॉर हो जाएगा, देखिए, मैंने रेड कलर से इसको हाइलाइट भी कर दिया, तो हो जाएगा, she is pining, वो चाह रही है, ठीक है, for the return of her lord son, जो उसका खोया हुआ बिटा है, उसको वो वापस पाना चाह रही है, ठीक है, return उ तो क्या हो गया, part B में हो गया, अब वैसे तो two or four का मतलब आपको पता है, I am going to Agra, it is for you, यह basic चीजे अब exam में नहीं आती है, अब किस तरह की चीजे आती है, कि pining के साथ क्या लगेगा, long के साथ क्या लगेगा, यह sentence ऐसे भी हो सकता है, यह sentence ऐसे भी रिखा जाता था, he longs for a good job, तो इसका मतलब यह नहीं वो एक लंबी job चाहता है, इसका मतलब यह वो एक job पाने की इच्छा रखता है, तो यहाँ longs का जो मतलब है, वो desire है, इच्छा है, और इसका प्रेपूशन कोण आया, for आया, यह चीजे आपको या रिख दिया है, he longs for a good job, तो यह चीजे long, pine, कई बार exam में सारे words आया, तो आपनों screen sort ले लिए, कई बच्चे कहते हैं, तो आप ले सकते हैं, इसके बाद मैं इसको erase कर देता हूं, जाकि और भी मैं, जो error sound का explanation यहाँ बतापा हूं, ठीक है, चलिए, second हो गया, third देखिए, third है my brother ordered for a cup of tea, तो बिना आपका time waste की हो, जो बच्चे पुराने वीडियो हमारा इन बच्चों ने देखा है, उनको पता है ordered, अगर वर्ब के रूप में यूद हो रहा है, अगर order word किसी sentence में वर्ब के रूप में आया है, बही वर्ब है ही है, यह आपका subject है brother, subject के बाद आने वाला word क्या कहलाता है, वर्ब, तो अग order word के रूप में दो रहा है, तो इसके साथ कोई proportion रहता है, पार्ट बी में रहता है, order अगर वर्ब के रूप में आया है, बटा कोई भी proportion नहीं दोगा, लिख लीजे, तो हो जाए का my brother ordered a cup of tea, मेरे भाई ने order दिया था एक cup, चाय का, ठीक है, but order अगर कभी noun के रूप में आ आ जाए तो order के साथ proportion क्या आ जाता है, order के साथ proportion क्या आता है, आप फॉर लगा सकते हो, ठीक है, तो इसके देख लिए, my brother gave an order for a cup of tea, इसके देख लिए, my brother gave an order for a cup of tea, ठीक है, अब आप देख लिए, अपि क्या लगा हुआ है, अब बताईए, my brother gave an order, यहाँ पर noun के रूप में आया है, किसके रूप में आया है, इस बार order वर्ब के रूप में नहीं आया है, इस बार order noun के रूप में आया है, क्योंकि उसके पहले एन लगा है, article भी आया है, तो मेरे भाई ने दिया था एक order, आप देखिए, for proportion इसके सा यह चीजे मैंने पिछले वीडियो में भी आप लोगों को बताई है, तो order as a work, no preposition, order as a noun, noun जब sentence में आता है, order as a noun के रूप में आता है, तो इसके रूप में आता है, तो इसके रूप में पर पर सही है, correct है बटा, कि कितनी अच्छी बात है, कितना अच्छा knowledge है sentence में, अध जानो तो correct जानो, speaking बोल के किसी को impress मत करो, जितना जानो ठोस जानो, जड से जानो, इंगलीज बोल के impress करने से कभी selection नहीं होता है, कम बोलो, लेकिन जितना बोलो, अच्छा बोलो, correct बोलो, selection आपके बहुत नद्दीक होगा, तो यह third concept हो गया, तो order as a noun, for लगता है, अगला देखिए, अगला देखिए, विनाय अटाइक्ड on the boy, क्याद रखिएगा, आपका मैं time ही waste करना जाओंगा, अटाइक्ड, अटाइक्ड के साथ कोई proportion नहीं आथा, अगर अटाइक्ड किसी sentence का वर्व है, तो देखिए, विनाय आपका subject है, तो अटाइक क्या है, वर्व है, बट वही concept इसमें भी आजाएगा, ठीक है, फोर्व वाले का concept देखिए, अगर attack as a noun use हो रहा है, तो attack के साथ on proportion हम लगा सकते हैं, ठीक है, अब देख सकते हो, अगर मैं कहूं, the attack on the task, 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 was, bad लिख सकते हो, condemned लिख सकते हो, कुछ भी बुरा था बहुत, तो अभी बताईए, attack इसमें वर्व के रूप में भी जो रूप में हो रहा है, तो पैटे, आप देख सकते हो, इसमें जो attack आया है, वो subject के रूप में आया है, नाउन के रूप में आया है, और जैसी वो लिख सकते हो, तो याज रखियेगा, बहुत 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 है, तो the attack on, क्यों जाएगा, the attack on, तो the article है, article नाउन के रिया आता है, attack क्या है, आपका, नाउन है, the attack on the touch was bad, इस बार attack वर्व के रूप में यूज नहीं होए, बट अगर attack वर्व के रूप में यूज होत अगर वर्व के रूप में है, तो इसके साथ कोई proportion नहीं आता हो जाएगा, मोहन विजिटेट मुंबई, मोहन विजिटेट मुंबई याद रखिएगा इस चीज को, तो यहाँ भी error थी part, beam error थी, टूरी लगेगा, बट वही चीजिस में भी आजाएगी, देखें कितनी अगर विजिट नाउन के रूप में आया है, तो आप तू का यूज कर सकते है, अगर मैं इस संटेंज लिखूँ, यौर विजिट तू मुंबई, वाज अमेजिंग, आपकी जो विजिट थी मुंबई की, वड़ी अमेजिंग थी, आपको थी अच्छी थी, तो याद रखें, यहाँ पर जो विजिट आया है, वो नाउन के रूप में आया है, और नाउन के रूप में जब भी विजिट आता है, तो two prepositions आई है, बट अगर वि आपो रिशन 25 से 30% अकेले रोल प्ले करता है, कोई भी एक्जाम हो, बैंक हो, एससी हो, एंडी हो, सिच्छक बढ़ती का कोई एक्जाम हो, कोई भी एक्जाम हो, यह चीज़ा आप अपनी common knowledge के लिए भी जानी है, तो कैसा लगा यह वीडियो आप लोग को, आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट जरू करिएगा, अपना feedback जरूर दीजेगा, आई वैल्यू ए feedback ठीक है, यह घर से मैं वीडियो बना रहा हूं, थोड़ी बहुत नुआइज अगर थोड़ी प्रॉब्लम हो तो उसको आप लोग देखिए, उसको आप लोग दील करिए, क्योंकि जैसे लोगड़न को लेगा, हमारे पास resources और जाएंगे, और बहुतर technology के साथ हम आपको classes दे बाएंगे, लेकिन इस resource में भी, इस साधन में भी बच्चों ने बहुत अच्छा feedback दिया, पिछले 2-3 महीनों के अंदर जो subscriber बढ़े हैं, जो लोग हमसे जुड़े हैं, जो ने अपना झाल